हेलो फ्रेंज, वेलकम बेक टू माई यूटीव चैनल DTS Solution फ्रेंज, मैं आज फिर आप लोग के लिए और एक वीडियो लेके हजिर हो गया हूँ यहां पे फ्रेंज देख सेकते हैं, यह मैंने टाटा स्काई का डिस लगा रखा है आपको आज में DTS TV का सिगनल मोबाईल से केसे सेट करते हैं उसके बारे में मैं बताऊंगा आपके पास सब लोग के पास एंडरोड मोबाईल होता है तो एसा एंडरोड मोबाईल से DTS TV का सिगनल केसे हम लोग सेट करेंगे आज के वीडियो में मैं ये बताने जा रहा हूं आप लोग को, इससे पहले आप लोगों ने देखा था, मैंने टाटा स्काइगा सिगनल, मोबाइल से केसे सेट करते हैं, उसका वीडियो बनाया था, तो जिन लोगों ने नहीं देखा हैं, आप आई बटन पे क्लिक करके क्या हुआ है वहाँ पर जाके आप लोग देख सकते हैं तो तो लिए वीडियो को शुरू करते हैं तो फ्रेंट्स यह देखिए मैं आपने मोबाइल में यह आप्लिकेशन जो हम लोग को जरूरते मैं उसे ओपन कर लिया हूँ यह आप्लिकेशन का नाम है कुईक सेट और आप लोग को जिनको चाहिए आप ड्रेस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हैं या तो फिर आप सीधा प्ले स्टोर से सर्च करके आप डाउनलोड कर सकते हैं तो इसे मैं ओपन कर और क्लिक करने के बाद यहां पर देखिए लिखा रहा है एंटिना SMC 40 तो यह पहला अप्शन जो है SMC 40 उससे हमें क्लिक करना होगा तो मैंने क्लिक कर दिया तो फ्रेंज यह आपको यूज करने के लिए आप लोग को अपने मोबाल में डाटा और आपका लोकेशन दोनों आपको अन रहना चाहिए और मेरा लोकेशन जो है on है इसलिए यहां पे देखिए महां है पोजीशन बता रहा है तो अग क्या करना होगा हमें मैं next पर क्लिक करूँगा तो देखिए next पर क्लिक कर दिया तो यह next step पर जा रहा है अभी processing हो रहा है थोड़ा वेट करना होगा ह हमें तो देखिए फ्रेंज यहां पे शो कर रहा है आठ सेट मानुवाली तो यह जो आठ सेट मानुवाली है इसे हमें क्लिक करना होगा तो चलिए मैं इसे क्लिक कर देता हूं तो यहां पे पूछ रहा है फ्रेंज नेम लंगीचूड सिलेक्शन तो मैं यहां पे 20 भी दे रहा हूं तो इसका लंगीचूड है फ्रेंज 95 e IS तो अभी सिलेक्शन 1 पह यह तो मैं एड कर रहा हूं तो एड हो गया अभी 20 तीवी पे नीचे जो option दिखा रहा है DSTV पहले यह नीच दिखा दे रहा था अभी हमने add किया अभी यह show कर रहा है तो DSTV पर click करेंगे तो click करने बाद next पर click करेंगे तो अभी फिर से next पर click किया मैंने तो अभी देखिए इसका पहला step जो बता रहा है elevation 63.76 degree पहले हम पहला step अपलाई करेंगे जो number 1 पर लिखाए elevation 63.76 degree तो प्लो को क्या करना गा उसे click करना होगा तो मैंने click कर दिया click करने बाद देखिए निचे कुछ image दिखा रहा है और यह side पर जो yellow का square बता रहा है उसे click करना होगा तो उसे click किया मैंने तो कुछ इस में instruction बता रहा है तो उसे मैं click close कर देता हूँ तो देखिए मैंने close कर दिया और close करने के बाद friends हमें क्या करना होगा mobile को इस तरह पकड़ेंगे हम निचे जिन लोगोंने ठीक से समझ नहीं बा रहे हैं तो मेरा पहला वीडियो है मैं पूरे details बताया हूँ वो जाके फिर देख सकते हैं तो देखिए इस तरह हमें पकड़ना होगा अब पकड़ने के बाद मैं धिरे धिरे इसे उपर करूँगा तो देखिए यहां पे set हो गया तो इसे मैं थोड़ा टाइड कर देता हूँ और कैसे पता चलेगा फ्रेंज कि यहां पे set हो गया यह mobile जो है भाइबरेट करने लगेगा यह अपना जब position पे आ जाएगा यह भाइबरेट करने लगेगा तो देखिए यह जो है अभी भाइबरेट कर रहा है क्योंकि इसका पोजिशन पे है यह फिर अभी क्या करना होगा मैं calculation पे प्रेस करूँगा प्रेस किया तो अब पहला option खतम हो गया अब दुसरा step जो है उसे हम apply करेंगे तो दुसरा step क्या दिया हुआ है देखिए azimuth 151.81 degree तो azimuth पे मैंने click किया तो azimuth पे click करने बाद देखिए same process yellow square पे click करेंगे तो yellow square पे click करेंगे और यह instruction को close करतेंगे तो देखिए इसमें जो है इसका compass on हो गया है अब क्या करेंगे हम disk को जो है disk के उपर इसा mobile को पकड़के हम खड़ा रहेंगे और यहां पे देखिए लिखा है direct the antenna towards the indicated angle 151.81 degree मतलो 151 degree पे हमें जो है disk को घुमाना है तो मैं अभी disk को घुमाँगा तो चलिए मुझे left घुमाना होगा क्योंगी अभी इसमें 180 degree सो कर रहा है तो मैं घुमा रहा हूं left तो फ्रेंस देखिए यह जो है वाइब्रेट करने लगा तो फ्रेंस यह जो है इसी जगवा पे वाइब्रेट करने लगा अब मैं क्या करूँगा अभी फिर से कलकुलेशन पे प्रेस करेंगे हम लोग और प्रेस करने लगे बाद इसका जो थार ओप्षन है क्रोस पोलराइजेशन माइनेस 26.36 डिग्री तो अभी इमेज पे आप लोग देखिए इमेज पे देखिए यह जो है माइनस की तरफ हाइलाइड किया हुआ है टाटा स्काई पे प्लोस की तरफ हाइलाइड हुआ था रेड मार्किंग हुआ था अभी यह माइनस की तरफ रेड मार्किंग हुआ है मनलब हमें माइनस की तरफ घुमाना है वो भी 26 डिग्री तो ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा राइट साइड माइनस है और लेफ साइड प्लॉस है तो मैं क्या गरूँगा इसे राइट साइड पर घुमाँगा मनुदल अभी ये जो है करीब पच्चा से माइनस पच्चा से तो मुझे 26 करना होगा इसे तो आप 25 भी रख सकते हैं क्योंकि ये सिधा 25 भी दिखा रहा है यहां पर और 26 थोड़ा हल्का सा राइट सेड जाएगा ये तो मैं अभी 25 भी रख दिया हूं तो मैं अभी इसे 25 भी रख दिया हूं तो ये हो गया क्रोस पोलाराजेशन तो ये जो अभी ये डिश डिश टीवी का सिगनल देने में एकदम रेडी है तो इससे जो हम डिश टीवी का सिगनल ले सकते हैं तो मैं इसे मोबाल को आफ कर देता हूं ये मोबाल को मैंने ओफ कर दिया इसकी आप कोई ज़रूरत नहीं है क्यूंकि इसमें जो है हमने सिगनल देने के लिए पूरी तयारी कर लिए इसमें अब हम क्या करेंगे इसमें सिगनल चेक करेंगे तो बने रही है मेरे वीडियो में और फ्रेंट्स वीडियो अगर अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक किजिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सुस्क्राइब गर दीजिए इसी तरह आप भी अगर आपका डीस में प्रफ्लम है तो आप इसी तरह सेट करेंगे ना तो आपका डीस भी सिगनल देने लगेगा एक बार ट्राइ किजिए और मुझे कमेंड में बताईए क्या हो रहा है इसके लिए ना तो कोई सिगनल मीटर खरीद ना है ना कुछ करना है सब के पास एंडरोड का मोगाईल होता है फ्रेंट्स आप लोग फिर्फ एक अप्लिकेशन को इंस्टल किजिए और सेट किजिए फिर मुझे कमेंड में बताईए सब्समें हो रहा है या नहीं हो रहा है तो यह देखे है फ्रेंट्स तो यह देखे है फ्रेंट्स यह जो है 20 वी और सिगनल है 65 पर्षेंट तो फ्रेंट्स जो मेकानिक भाई लोग है कभी आप लोग कहीं पर इसा काम पर गए है और आपका मिटर मतलब कुछ प्रब्लम हो गया है तो आप जो है इस तरह से उसे आप अप्लिकेशन से सेट कर सकते हैं और जो कॉस्टमर अप्लिकेशन को डाउनलोड करके आप लोग जो है इसा सेटिंग कर सकते हैं अपना मतलब डीस में सिगनाल दे के काम चला सकते हैं तो फ्रेंट्स वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंड में बताईए और जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आया हैं मेरे चैनल को प्लिस सब्स मुझे सपोर्ड कीजिए तो फ्रेंट्स फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ तब तक के लिए जाहिन जाहिए भारत